हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सुनील वर्मा है। स्टूडेंट, अभी तक की टीचिंग के अपने समय काल में मैंने एक सबसे ज़्यादा जिस प्रश्न को फेस किया है वह है कि क्या आईएएसपीसीएस के लिए NCERT पढ़ना जरूरी है। और मैं कई बार क्लास में भी इसको डील कर चुका हूँ, इसके बेनिफिट बता चुका हूँ, इसकी लिमिटेशन बता चुका हूँ, इसके तरीके बता चुका हूँ। लेकिन जो स्टूडेंट डायरेक्ट मेरी क्लास से जुड़े हुए नहीं हैं, जो फेसबुक पे जुड़े हुए हैं, जो मेरे यूट्यूब चैनल पे जुड़े हुए हैं, बार-बार उनका एक मैसेज हमेशा आता रहता है कि क्या यह NCERT पढ़ना जरूरी। और मेरा उत्तर यही होता है कि न सिर्फ जरूरी है बल्कि बहुत जरूरी। स्टूडेंट, आप इसीलिए किसी भी टॉपर को, अ, सुनते हैं, देखते हैं, तो यह चीज़ वो कॉमन बताता है, वह यह बताता है कि आपको कॉन्सेप्ट अपना अच्छा करना है, आपको अपनी भाषा शैली मेंस की अच्छी करनी। वह आपको बताता है कि आपका जो प्रस्तुतिकरण होना चाहिए, मेंस की राइटिंग स्किल होनी चाहिए, वह बहुत सिंपल और बहुत गहराई वाले होने चाहिए। और वही साथ ही साथ वह यह जरूर बताता है कि आपको NCERT इन सभी चीजों के लिए क्या कर लेना चाहिए, यूज कर लेना चाहिए। और दरअसल है क्या, जबकि हम NCERT को किस एंगल से देखते हैं कि एक रिसोर्स के रूप में, कि हमारे पास कुछ सिलेबस है उसको हमें कवर करना। इसलिए स्टूडेंट, मेरा मानना यह है कि आपको NCERT जरूर पढ़ना चाहिए। सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि आपका उससे कुछ टॉपिक कवर हो जाएगा, इसलिए कि आपकी भाषा शैली बहुत अच्छी हो जाएगी, आपके समझने का तरीका बदल जाएगा, आप सोचने के आपके कई डायमेंशन खुल जाएंगे। स्टूडेंट, देखा होगा आपने कि NCERT में सिर्फ एक पैराग्राफ आप लीजिए और उसका परिचय वाला जो पहला पैराग्राफ है उसको पढ़िए, उसमें एक लाइन दो लाइन लिखी होती है कि ऐसा हो रहा, और आपके पास अगर सोचने का तरीका है तो आपको पता चलेगा एक ही लाइन को कई तरीके से सोच सकते हैं। NCERT स्टूडेंट देखिए तो उसमें कुछ कैरेक्टर बने होते हैं दोनों साइड, वह बॉयज एंड गर्ल्स हो सकते हैं, वह कोई चिंटू पिंटू हो सकते हैं, कोई भी कैरेक्टर हो सकते हैं। तो ये एक दूसरे से वो संवाद करते हैं और संवाद क्या करते हैं, जो चीजें लिखी हुई हैं उस पे, लेकिन उनके जो प्रश्न रहते हैं वो आपको सोचने के लिए मजबूर कर देते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। और दरअसल वो इसलिए लिखा गया है कि आप जब NCERT पढ़ रहे हैं तो अधिक से अधिक डायमेंशन के साथ आप उसको पढ़ें। स्टूडेंट, आप जब भी कुछ पढ़ रहे होते हैं तो ऐसा नहीं होता कि आप कोई कॉमन बुक पढ़ नहीं पढ़ रहे हैं, हमेशा आप कॉमन बुक ही पढ़ते हैं और वही किताब सभी लोग पढ़ते हैं, लेकिन सोचने का जो तरीका सबका अलग-अलग होता है, वह दरअसल कैसे बना होता है, वह आपका पूरा स्टडी जो आपने अभी बचपन से लेकर अभी तक किया है वह आपके बैकग्राउंड पर निर्भर करता है। और वह बैकग्राउंड कैसे बन सकता है, कैसे सिविल वाला बैकग्राउंड आपका अब बन सकता है, वह है NCERT.
क्लास सिक्स से ये NCERT स्टार्ट करिए स्टूडेंट, आपको बहुत से एग्जाम्पल ऐसे मिल जाएंगे, बहुत से प्रश्न उसमें ऐसे मिल जाएंगे जिनको आपको सोचने के लिए, जिनको आपको सॉल्व करने के लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। और जब आप दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे तो आप उस एंगल को भी लेकर चलेंगे कि हमें ऐसे भी सोचना चाहिए। तो इसलिए स्टूडेंट न सिर्फ इससे आपके पीटी में क्वेश्चन बनते हैं बल्कि मेंस में भी क्वेश्चन बनते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वह है आपके कॉन्सेप्ट का क्लियर होना, वह है आपके राइटिंग स्किल का इंप्रूवमेंट होना। इसलिए क्या करना है, आपको जरूर पढ़ लेना। फिर एक प्रश्न इसके साथ जुड़ा होता है कि अगर हम लिख के भेज देते हैं टाइप करके कि हाँ पढ़ लीजिए, तो एक प्रश्न होता है कब पढ़ें। स्वाभाविक है NCERT चूंकि बेसिक, अ, बुक्स हैं तो उनको क्या करना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट्स के स्टैंडर्ड बुक्स को पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए, पढ़ लेना चाहिए। लेकिन सिर्फ एक बार नहीं पढ़ना चाहिए स्टूडेंट, क्योंकि दरअसल आप जो समझने का आपका लेवल है वो एक बार में नहीं बढ़े। एक बार NCERT पढ़िए और थोड़ा सा फास्ट पढ़िए, दूसरे बार उसके बीच में क्या करिए, एक टेक्स्ट बुक पढ़िए और उसके बाद फिर जो है कि स्लो मोशन में आप क्या करिए, NCERT पढ़िए। अर्थात दो बार आपको NCERT पढ़नी है और दो बार NCERT पढ़ लेने के बाद आपको पता चलेगा कि आप बिल्कुल बदल चुके हैं। और दरअसल स्टूडेंट आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको यहाँ पे कोई कोर्स बेचने नहीं आया हूँ कि मैं कह रहा हूँ यह कोर्स आप खरीद लीजिए। ये आप खुद घर पे बैठ के चेक कीजिए, आप क्लास सिक्स वाली NCERT लीजिए, किसी भी सब्जेक्ट की लीजिए, उसको पढ़िए और आप उसी टॉपिक पे जो वहाँ पे लिखा है अपने समझने का तरीका देखिए। अब आप चीज़ों को बहुत आसान तरीके से सिंपल वे में आप समझ पा रहे होंगे और दूसरे को सबसे बड़ी बात है आप समझा पा रहे होंगे, क्योंकि मेंस में आपको दूसरे को ही समझाना है, वो भी बहुत सिंपल लैंग्वेज में। इसके लिए क्या है, NCERT बहुत जरूरी। एक प्रश्न ये है कि NCERT कैसे पढ़ें। नो डाउट जब भी आप पढ़ रहे हो तो आपको नोट्स मेंटेन करना बहुत जरूरी है। आपको क्या करना है, नोट्स बनाते हुए चलना। लेकिन स्टूडेंट बस यहीं पे मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं कि आप NCERT कब पढ़ें, कैसे पढ़ें, नोट्स कैसे बनाएं, इसके लिए मैंने आपके लिए कुछ विकल्प ढूंढा। स्टूडेंट आप अगर चाहते हैं कि NCERT पढ़ें, वो भी बिल्कुल फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ें, आपको नोट्स भी पूरे मिल जाएं और नोट्स की लेवल उसका इतने अच्छे हों कि कोई भी क्वेश्चन NCERT से कभी भी बन के आए तो वह गलत ना हो, तो आप कुछ मत करिए। प्ले स्टोर में जाइए, वहाँ पे एक, अ, टैप कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप, वहाँ पे जो बीच में आपका यह दिखाई दे रहा होगा, यह टैब मिल जाएगा आपको और उसको आप सर्च करिए। उसको फिर क्या करना है, आपको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपके पास दो विकल्प हैं, आप फेसबुक पे भी कर सकते हैं और गूगल से भी कर सकते हैं। और यह बिल्कुल सेफ आपका ऐप है, इसमें कोई भी आपकी सूचना नहीं जा रही।
स्टूडेंट, मैंने अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर अभी तक class six, seven, eight, nine, tenth के NCERT के कोर्स मैं लगभग लगभग कंप्लीट कराने वाला। आप वहाँ पे एक बार जाइए, पढ़िए, आप देखिए आप बदल रहे हैं, ये महसूस करिए, क्योंकि आप जब मुझसे पढ़ रहे होंगे तो मैं आपको वहाँ पर सोचने का तरीका, जो क्वेश्चन आ चुके हों और आपको नोट्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहे हैं। उसके अलावा स्टूडेंट, एक व्यवस्था मैंने आपके लिए और की है कि अगर आप अनअकैडमी पर जुड़े हुए हैं तो आप वहां पे मुझे टाइप करिए, सर्च करिए सुनील वर्मा, मैं वहां पे मिल जाऊंगा, मेरे वहां कोर्स रनिंग है, आप वहां पर देखिए। अगर आपको लगता है कि आपको कोई भी ढूंढने में दिक्कत हो रही है, आपको किसी भी प्रकार की आपको रिक्वायरमेंट है, आपको कि आप किसी से डिस्कस करना चाहते हैं, स्ट्रेटजी पे बात करना चाहते हैं, कोई भी डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं, तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं फेसबुक पर। वहाँ पर भी आपको टाइप करना है सुनील वर्मा, और वहाँ पर आप मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैसेंजर पर आप कोई भी हमें डाउट्स भेज दीजिए, किसी भी टॉपिक का भेज दीजिए जो हम अनअकैडमी में करा रहे हैं। आपको कोई दिक्कत होती है, हमारी team twenty four into seven hours आपकी रिप्लाई देने के लिए वहाँ अवेलेबल है, और इसके लिए भी आपको कोई पेमेंट कहीं पर भी नहीं करनी। अर्थात ये पूरी जो व्यवस्था है, पूरा जो आपके लिए प्रयास किया गया है, निःशुल्क है। आपको बस और क्या करना है, आपको कोऑपरेट करना है। आप मुझे बताइएगा कि मैं और कैसे अच्छा कर सकता हूँ, क्योंकि मेरा भी एक मोटो है फ्री एजुकेशन सिस्टम को और ब्रॉड करना, एजुकेशन के क्षेत्र में कुछ काम करना, और जो कि आपके बिना सहयोग के नहीं हो सकता। इसलिए स्टूडेंट, आप मुझे अनअकैडमी पर सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे मेरे कोर्स देख सकते हैं। वहाँ पे ऑलरेडी NCERT के कुछ छः से सात कोर्स चल रहे हैं। आपका जैसे जैसे सहयोग मिलेगा, विद इन वन मंथ हम और NCERT के कोर्स वहाँ डालेंगे, और उसके साथ साथ कुछ मेन कोर्स भी चल रहे हैं। अगर आप ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, आप अगर इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, अगर आप पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, यह कोर्स भी हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें से बहुत से कोर्स स्टार्ट भी हो चुके हैं। तो स्टूडेंट, आइए अनअकैडमी पर, और वहाँ पर आप मुझसे जुड़िए, हमारी टीम से जुड़िए, और आप फ्री में वह सब सुविधाएं लीजिए जो आप किसी कोचिंग में दो लाख रुपए देकर भी प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि 24 घंटे आपके हर प्रकार की क्वेरी डाउट्स के लिए कोई टीम अवेलेबल नहीं कराई जाती। और स्टूडेंट, अगर आपका सहयोग मिला तो मैं कुछ ही दिनों में प्री और मेंस के free of cost test series आपके लिए चालू करूंगा, लेकिन वह सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए होगा जो मुझसे रेगुलर जुड़े हुए हैं। Thank you student. आप अनअकैडमी पे सुनील वर्मा टाइप करके आपको और जो है कि कोर्स सर्च कर सकते हैं। आप मुझे फेसबुक पर बता सकते हैं कि अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है।
अनअकैडमी का हम ये जो है कि लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, आप यहीं से सीधे कोर्स पे पहुंच सकते हैं, अदरवाइज आप जो है कि सर्च कर सकते हैं। पूरे प्रोसेस में कहीं आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है, अगर आप मदद चाहते हैं तो आप हमें फेसबुक पर इन्फॉर्म कर दीजिए, हम आपको लिंक भेजेंगे। अगर ज़रूरत हुई किसी भी प्रकार के डाउट्स की तो मैं खुद कॉल बैक करके आपसे बात भी करूंगा। Thank you so much student. कोशिश कीजिएगा कि इस सूचना को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाया जाए, इससे हमारी टीम को बूस्टअप मिलेगा, हमें अच्छा लगेगा कि हम सही डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, आपका सपोर्ट हमें मिल रहा है। और इस पूरे प्रोसेस में स्टूडेंट हम आपसे कोई पैसा नहीं ले रहे हैं, कोई हम मार्केट नहीं खड़ा करने आए हैं, सिर्फ और सिर्फ हमारा उद्देश्य ये है कि आप तक वो क्वालिटी पहुंचे, वह टीचिंग मेथड से आप परिचित हो सकें, जिससे जब भी आप पेपर दे रहे हों स्माइल के साथ आपके चेहरे पर स्माइल बनी रहे और आपका सिलेक्शन भी हो जाए, कभी भी आपको तनाव के पल से ना गुजरना पड़े। Thank you so much.